हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप लोगों को स्टडी Syllabus में। देखिए दोस्तों, मैं प्रमोद कुमार आप लोगों के लिए आज आज जो है बायोलॉजी का मॉडल पेपर 2022 का क्वेश्चन लेकर आया हूं। ठीक है दोस्तों, जो जीव विज्ञान मॉडल सेट वन है, परीक्षा 2022 के लिए तैयारी कराई जाएगी। इस सेट से पंद्रह नंबर फिक्स है। ठीक है, रट्टा मार लीजिए, एग्जाम हॉल में घुसने से पहले इसे एक बार ज़रूर देख लें, ताकि जो है आप लोग कंफर्म सटीक ऑब्जेक्टिव मारकर आ सकते हैं। देखिए दोस्तों, तो आप लोगों को लिए आप आप लोगों को स्टडी Syllabus से जुड़ने के लिए इस इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम, व्हाट्सएप इस सभी का लिंक दिया गया है। इच्छा हो तो आप लोग इस क्लास से ज्वाइन कर लीजिएगा। ठीक है दोस्तों, तो चलते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। तो देखिए दोस्तों, हमारा क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन है प्रकाश रासायनिक धुंध में निम्नांकित में से क्या नहीं पाया जाता है? प्रकाश रासायनिक धुंध में निम्नांकित में से क्या नहीं पाया जाता है? तो प्रकाश रासायनिक धुंध में निम्नांकित में से क्या नहीं पाया जाता है? तो जो है P A N, P A N जो है नहीं पाया जाता है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद हमारा दो नंबर क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन प्रारंभ कूट है? निम्न में से कौन प्रारंभ कूट है? तो ए यू जी और जी यू जी कूट है। ठीक है, ए यू जी और जी यू जी, गग और अग कूट है। ठीक है, उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, जल में ई कोलाई की अधिकता किसकी सूचक है? जल में ई कोलाई की अधिकता किसकी सूचक है? तो किसकी सूचक है? तो बाहित मल द्वारा, बाहित मल जल प्रदूषण, बाहित मल जल प्रदूषण। देखिए बाहित मल जल प्रदूषण के विषय में आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट में जाकर देख लीजिएगा कि इसके विषय में पूरा पूर्ण रूप से समझाया जा चुका है। एक इसका पाँच नंबर का वीडियो बनाया गया है। ठीक है, उसके बाद है नील हरित शैवाल किस खेत के लिए उपयोग उपयोगी जैव उर्वरक है? नील हरित शैवाल किस खेत के लिए उपयोगी जल जैव जैव उर्वरक है? ठीक है, तो चावल है। कौन सा है? चावल है। उसके बाद हमारा नेक्स्ट कौन सा क्वेश्चन है कि रिट्रो विषाणु निम्नांकित किस बीमारी का रोगजनक है? रिट्रो विषाणु निम्नांकित किस विषाणु का रोगजनक है? तो एड्स का। किसका? एड्स का है। किसका है? एड्स का है। ठीक है, उसके बाद ओ सॉरी चार नंबर क्वेश्चन का आंसर मैंने बता दिया है। ठीक है, उसके बाद पाँच नंबर क्वेश्चन है कि रिट्रो विषाणु निम्नांकित में से किस किस बीमारी का रोगजनक है? तो एड्स का है। उसके बाद हमारा छः नंबर क्वेश्चन हो जाएगा कि निम्नांकित में से कैंसर कोशिकाएं है, निम्नांकित में से कौन कैंसर कोशिकाएं है? तो कौन सा कैंसर कोशिकाएं है? तो हेला कोशिकाएं जो है कैंसर कोशिका है। कौन सा हेला कोशिका जो है कैंसर कोशिका है। उसके बाद मनुष्य निम्नलिखित में से किस ऑर्डर तथा किस कुल का सदस्य है? मनुष्य निम्नलिखित निम्नांकित में से किस ऑर्डर तथा किस कुल का सदस्य है? तो किस कुल का है? तो प्राइमेट्स तथा होमिनिडी, प्राइमेट्स तथा होमिनिडी। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि वायु परागण, वायु परागण किसमें नहीं होता है? वायु परागण किसमें नहीं होता है? तो वायु परागण किसमें नहीं होता है? तो सेल्विया में नहीं होता है। बाकी बात मक्का, घास, गेहूं में वायु परागण होता है। उसके बाद है पौधे जो जलीय वातावरण में नहीं पाए जाते हैं, पौधे जो जलीय वातावरण में नहीं पाए जाते हैं तो बबूल। उसके बाद हाइड्रिला, नीलम्बो, ट्रॉपा, ये सब जो है जलीय वातावरण में पाए जाते हैं। उसके बाद है कौन सा पिरामिड कभी उल्टा नहीं होता? कौन सा पिरामिड कभी उल्टा नहीं होता? कौन सा पिरामिड कभी उल्टा नहीं होता? तो ऊर्जा, ऊर्जा का पिरामिड कभी उल्टा नहीं होता है। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि निम्नलिखित में से बाह्य स्थानों संरक्षण का, स्थानीय संरक्षण का उदाहरण कौन है? बाह्य स्थानीय संरक्षण का उदाहरण कौन है? तो बीज बैंक। ठीक है, कौन सा है? बीज बैंक है। उसके बाद निम्नांकित में से में कौन द्विगुणित गुणित संरचना है? निम्नांकित में से कौन द्विगुणित संरचना है? तो निम्नांकित में से कौन द्विगुणित संरचना है? तो युग्मनज। कौन है? युग्मनज है। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा ट्रांसजेनिक सुनहरे धान किस विटामिन का पर, किस विटामिन की प्रचुर मात्रा पाई जाती है? किस विटामिन? तो कौन सा विटामिन पाया जाता है? तो विटामिन ए। ठीक है, उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि पक्षियों तथा तितली का डैना कैसा अंग है? पक्षियों तथा तितली का डैना कैसा अंग है? तो पक्षियों तथा तितली का डैना अंग जो है असमजात अंग है। कौन सा अंग है? असमजात अंग है। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि आरएनए के आधार अनुक्रम A U C G C U G A का सही आधार अनुक्रम डीएनए में क्या होगा? ठीक है, सही आधार डीएनए में क्या होगा? उसके बाद हमारा सटीक आंसर हो जाएगा tag T A G C G G A C T. ठीक है, उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा देखिए क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से जैव अवर्धीकरण का कारण किसे माना जाता है? जैव अवर्धीकरण का कारण किसे माना जाता है? तो D D T, D D T को। जैव अवर्धीकरण का कारण किसे माना जाता है? तो डी डी टी। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नांकित में प्लाज्मिड कौन है? निम्नांकित में प्लाज्मिड कौन है? तो निम्नांकित में जो प्लाज्मिड है पी बी आर तीन सौ बाईस, पी बी आर तीन सौ बाईस है। उसके बाद मनुष्य में प्लाज्मोडियम की संक्रमण अवस्था क्या होती है? मनुष्य में प्लाज्मोडियम की संक्रमण अवस्था क्या होती है? तो मनुष्य में प्लाज्मोडियम की संक्रमण अवस्था बैम एच ई हो, एच आई होती है, ठीक है। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मनुष्य में प्लाज्मोडियम की संक्रमण अवस्था क्या होती है? मनुष्य में प्लाज्मोडियम की संक्रमण अवस्था क्या होती है? तो ए होती है, ठीक है, ए होती है। सॉरी दोस्तों, सत्रह नंबर क्वेश्चन का आंसर है सी। उसके बाद अठारह का होगा ए, एस्पोरोजोइट, एस्पोरोजो, एस्पोरोजोइट, ठीक है। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा उन्नीस नंबर क्वेश्चन कि निम्न में से कौन मोबाइल अनुवांशिक पदार्थ है? निम्न में, निम्न में से कौन मोबाइल अनुवांशिक पदार्थ है? तो ट्रांसपोजोन, क्या है? ट्रांसपोजोन है। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि टी आई प्लाज्मिड निम्नांकित में से किससे प्राप्त किया जाता है? टी आई प्लाज्मिड निम्नांकित में से किससे प्राप्त किया जाता है? तो एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमीफेशियंस से, ठीक है, एग्रोबैक्टीरियम और ट्यूमीफेशियंस से। उसके बाद है जीवाश्म सामान्यतः किसमें पाए जाते हैं? जीवाश्म सामान्यतः किसमें पाए जाते हैं? तो रूपांतरित चट्टान में, ठीक है। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि जी ए ए T C C T T C निम्नांकित किसका रोकोगनिशन साइट है? रेकोगनिशन साइट है, ठीक है। तो 22 नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा हमारा eco R I, eco R I, ठीक है। उसके बाद तेईस नंबर क्वेश्चन है हमारा, निम्नांकित में से कौन संकटग्रस्त स्पीसीज है? संकटग्रस्त स्पीसीज है, तो हमारा सटीक आंसर होगा निपेथिन्स, निपेंथिस। क्या हो जाएगा? निपेंथिस। उसके बाद मनुष्य में ए बी ओ रक्त समूह क्या दर्शाता है? मनुष्य में ए बी ओ रक्त समूह क्या दर्शाता है? तो जानते हैं बहु अलील और सहप्रभाविता दोनों दर्शाता है, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा डी। क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा, बी और सी दोनों। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ग्राफियन पुटक कहाँ पाया जाता है? ग्राफियन पुटक कहाँ पाया जाता है? तो मानव अंडाशय में, ठीक है। कहाँ पाया जाता है? मानव अंडाशय में पाया जाता है। उसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अदरक में कायिक प्रवर्धन किसके द्वारा होता है? अदरक में कायिक प्रवर्धन किसके द्वारा होता है? तो राइजोम के कारण, राइजोम के द्वारा होता है, ठीक है। उसके बाद सिल्क धागे में कौन सा प्रोटीन होता है? सिल्क धागे में कौन सा प्रोटीन होता है? तो फिब्रोइन, फ्रीब्रोइन, ठीक है, फ्रीब्रोइन होता है। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा हमारा कि टर्नर्स सिंड्रोम में किस कितने गुणसूत्र होते हैं? टर्नर्स सिंड्रोम में कितने गुणसूत्र होते हैं? टर्नर्स सिंड्रोम में कितने गुणसूत्र होते हैं? तो पैंतालीस गो, ठीक है। उसके बाद अम्लीय वर्षा में पीएच, वर्षा में पीएच कितना होता है? अम्लीय वर्षा में जो है पीएच पाँच होता है, ठीक है। पीएच कितना होता है? पाँच होता है। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा Z Z by Z W तरह का लिंग निर्धारण किसमें देखा गया है? तरह का लिंग निर्धारण किसमें देखा गया है? तो मोर में, ठीक है, मोर में देखा गया है। उसके बाद है एंटीबॉडीज जो हमारे शरीर में है वे क्या है? एंटीबॉडीज जो हमारे शरीर में है वह क्या है? तो ग्लाइकोप्रोटीन है, ठीक है। उसके बाद निम्नांकित में, निम्नांकित किसमें पादप कार्य अगुणित होता है? निम्नांकित किसमें पादप कार्य अगुणित होता है? तो इनमें से सभी में, शैवाल में, कवक में, ब्रायोफाइट्स में, ठीक है। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा पुनर्, क्या है क्वेश्चन? पुनर्योगज, पुनर्योगज डीएनए टीके क्या है? पुनर्योगज डीएनए टीके क्या है? तो एमिनोजेनिक प्रोटीन है, एमिनोजेनिक प्रोटीन है, ठीक है। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है भ्रूणपोष वाले बीजों को क्या कहा जाता है? भ्रूणपोष वाले बीजों को क्या कहा जाता है? तो एंडोस्पर्मिक, क्या कहा जाता है? एंडोस्पर्मिक। उसके बाद है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नांकित में से कौन जलीय जंगली घास है? निम्नांकित में से कौन जलीय जंगली घास है? कौन जंगली जलीय जंगली घास है? तो जलकुंभी। कौन सा है? जलकुंभी। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अपघटक कैसे होते हैं? अपघटक कैसे होते हैं? तो अपघटक कैसे होते हैं दोस्तों?
तो परपोषक होते हैं। कैसे होते हैं? परपोषक होते हैं। अपघटक परपोषक होता है। कॉपर टी किसके बचाव का कार्य करता है? कॉपर टी किसके बचाव का कार्य करता है? तो निषेचन। किसके? निषेचन के। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि पॉलीमरेज श्रृंखला अभिक्रिया का क्या कार्य है? पॉलीमरेज श्रृंखला अभिक्रिया का क्या कार्य है? तो हमारा सटीक आंसर हो जाएगा कि डीएनए प्रवर्धीकरण। क्या हो जाएगा? प्रवर्धीकरण। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि निम्नांकित निम्नांकित किसकी अनुवांशिक विविधता भारत में अत्यधिक है? निम्नांकित किसकी अनुवांशिक विविधता भारत में अत्यधिक है? तो आम का। ठीक है। उसके बाद किस जनन परत से रक्त तथा परिवहन तंत्र का उद्भव होता है? किस जनन परत से रक्त तथा परिवहन तंत्र का उद्भव होता है? तो मिजोडर्म। कौन सा? तो मिजोडर्म। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गोबर गैस प्लांट में कौन सा जीवाणु प्रयुक्त होता है? गोबर गैस प्लांट में कौन सा जीवाणु प्रयुक्त होता है? तो मिथेनोजेंस, मिथेनोजेंस। उसके बाद हमारा ला, लास्ट क्वेश्चन है, ओकाजाकी फ्रेगमेंट्स कब बनता है? ओकाजाकी फ्रेगमेंट्स कब बनता है? तो ओकाजाकी फ्रेगमेंट्स जो है डीएनए के पश्चगामी स्टैंड में बनता है। ठीक है दोस्तों, तो हमारे चैनल से जुड़े रहिएगा और इसी प्रकार आप लोगों को बायोलॉजी, CHEMISTRY, PHYSICS का क्लास कराया जाएगा। और मैथ के लिए आईएससी मैथ नवीन कुमार के नाम से चैनल है, जो कि मैथ के लिए सबसे अच्छा चैनल है और आप लोग उससे मैथ की तैयारी कर सकते हैं, आसानी पूर्वक से समझ सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो इसी तरह के क्लास पाने के लिए हमारे चैनल से जुड़े जुड़े रहिए और लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखने के लिए धन्यवाद।